वेलकम बेंक वाल फ्यू। तोड़ी आ गोई तो डिसकस अबाउट रेट ओफ रेडियाक्टिव डिके एंड डिसिंडिक्शन इन दा फॉर्म फॉर्स्ट पॉडर रेक्शन देखिए। तो इसमें लोग सबसाइब स्टरी जोडेड़ करेंगे लेकिश। विच्छ स्पॉंटिनियसली लगाता है निट अल्फवा बीटा पार्टिकल कोर गामा रिडिशन तो अपने आप ही अल्फवा बीटा गामा रिडिशन तो क्या करेंगे जलेट इतनी हुने वो क्या है मारे पास नेचुरल रेडियो एक्टिविटी सेकेंड केस्दी बात करें आटिफिशन रेडियो एक्टिविटी में क्या होगा देखो अनुब अकरेंगे तो बंबार्डमेंट करने से क्या होगा प्रिद्ज आइसोटोप वीच आई रेडियो एक्टिव उनके आईसोटोप जन्रेट होगे और हो क्या होंगे बढ़कों सब्सक्राइब करेंगे इसके अंदर अम लोगों ने खुछ जर्लेट करवाया और क्या है अपने आप भी स्पॉंटिनेसली क्या हो रहा है है एन इत हो रहा है तो क्या हो गया नेचरल रेडियो अक्टिविटी और इस वन ही आज इस यह आजिए पार्टिफिशल विद रिस्पेक्ट तू तो वो डारेक्टी प्रोट्शन हो जा कि इसके N के N मतलब number of particles एक बढ़ाए प्रोपिस्पेशन भी देखो हमारे पास जो N है N क्या है number of particle number of particle at time T और हैं पर हम लोग एक्ची और पंस्टिट करेंगे N not, N not क्या है? number of particle at time 0, it means initially हम लोग उने कितना number of particles लिये थे? initially, क्या है? अब देखो हो हमारे पास फास्ट प्रोट्रेक्शन क्या है? क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है? लोगों क्या होगा? initial upon way final मतलब जो हमारे पाद final लिग बचेगा तो 2.303 upon way t log हम लोग इस equation को इससे compare करेंगे A note क्या होगा हमारे पास यहां बदेखो A note हमारे पास है यहां पर N not number of particle initially और N क्या है? number of particle at time t मतलब कितने particles बचेगे after time t तो यह हमारे पास radioactive disintegration के अंदर यह बार पास आगया जैसे तो इसको rate constant बोलेगे बट यहां क्या बोलते है इसको decay constant या फिर disintegration constant अब इस पर लोग बात करेंगे से इस पर काफी numerical speedy लोगे वाकी numerical तो first order पर भी करने हैं लोगो तो एक बार completely हम उस पर lecture करेंगे हैं सारे numericals पर यहांब एक सिर्फ seamless examples देख लो यहांब देख एक बार देख लेए एक एक एक्जामपल यह कोशित की फों में अपनों ले लेते हैं यहांपर हमारे पास कोई भी component है यह तू ग्रेम है और after 10 बिनाट that 2 ग्रेम component become 1 है मतलब कि हम बोजब के है reduce to 1 है तो finally हमारे पास लिके constant क्या होगा या disintegration constant क्या होगा तो 2.303 अपन में क्यों गया t और लोग उफ क्या हेगा initial amount अपन में residue amount 2 by 1 तो 2.303 टाइम होगे बस कितना है 10 मिनट तो लोग उफ क्या आ गया 2 लोग 2 की वेली क्यों होगी 0.3010 2.303 अपन 10 into 0.3010 तो के अब लोग ने find out कर लिया यहां से आपनों calculate कर लेंगे और calculate करने के हमार पास कितना आएगा 0.693 अपन में क्या आगया and 0.0693 अपनी और मिनट इंवा तो रेडियाक्टिव डिसिंटिक्रेशिंट के अंडर इस तरह के numericals भी डील करेंगे और पार्टिकल्स के ओपर के होगा कितना amount था तो उसके basic नम्ले numericals बील करते हैं अब यसे आपने फर्स्ट ओडर में H&P पढ़ाता हाफ life period तो इसमें क्यों लोग पढ़ सकते हैं Half Life Period तेखो हमारे पास नमबर पार्टिकल इनिशली क्या है अनोट बट Half life period मतलब की 50% जो complete हो जाएगा अनोट कितना हो जाएगा अनोट वाई 2 तो यह हमारे पास क्या हो गया इनिशल यह क्या हो गया हमारे पास Final तो क्या कितना आ गया 2.303 अपन में T Log of at initial अपन में Final तो हमारे पास आच चुका है 2.303 अपन में T Log of 2 2.303 0.3010 क्योंकि Log 2 की value क्योंकि 0.3010 अपन में क्या आ गया हमारे पास T तो T क्या हो गया हमारे पास T 50% और 0.693 तो यह हमारे पास expression आ गया 0.693 अपन में T 50% तो यहां से की हम लोग find out कर सकते हैं अब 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 नेक्स्ट प्रोस्पेक्ट पी चलते हैं